हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल biology EARTH में स्वागत करता हूं। सो, आज की इस वीडियो में हम disease के बारे में जानना शुरू करेंगे जो कि है chromosomaldiseases. तो आइए हम जानते हैं हमारी जो फर्स्ट, फर्स्ट disease है वो है klienfeltersyndrome. तो आज की इस वीडियो में हम klienfeltersyndrome के बारे में जानेंगे कि इसमें क्या-क्या सिम्टम्स रहते हैं, इसके क्या-क्या कॉजेस रहते हैं, ये क्यों रह-, क्यों होता है और इसे क्या कहते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसकी यानी कि सभी जानकारी हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। तो आइए हम इस वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि klienfeltersyndrome होता क्या है। तो आइए हम जानते हैं। It is, it is the genetic condition in which, in which a male is born with an extra copy of the chromosomes. यहाँ पर मैंने it is गलती से मिसप्रिंट हो चुका है और यहाँ पर मेल की स्पेलिंग भी गलत है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर मेल की स्पेलिंग गलत है, M A L E male. यहाँ पर क्या लिखा है, it is a genetic condition in which a male is born with an extra copy of the chromosomes. इसका मतलब यह होता है कि यह एक जेनेटिक कंडीशन है, यह एक जेनेटिक कंडीशन है जिसमें जो मेल रहता है वह जन्म लेता है एक एक्स्ट्रा chromosome के साथ। यानी कि हम klienfeltersyndrome में क्या होता है कि जो मेल रहता है वह एक एक्स्ट्रा chromosome के साथ जन्म लेता है। इसे हम रिरेज कर देते हैं। इसके आगे क्या लिखा है, the, the normal human body, the normal human body, the, the normal human body contains 46 chromosomes in their body, but the patient suffering from the Klinefelter syndrome having 47 chromosome means having extra chromosomes in their body. In these conditions only males are affected. यहाँ पर क्या लिखा है, हमने देखा है कि जो नॉर्मल ह्यूमन बॉडीज़ रहती है उनमें कितने क्रोमोसोम्स रहते हैं बच्चों, 46 क्रोमोसोम्स उनकी बॉडी में रहते हैं। लेकिन जो klienfeltersyndromes के जो पेशेंट्स रहते हैं उनके पास कितने क्रोमोसोम्स रहते हैं, 47 क्रोमोसोम्स। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यही आपको हाईलाइट कर कर एग्जाम में लिखना रहेगी कि जो klienfeltersyndromes के जो पेशेंट्स रहते हैं उनके पास 47 क्रोमोसोम्स रहते हैं। तो हम इसे इस तरीके से बोल सकते हैं कि जो klienfeltersyndromes के जो पेशेंट्स रहते हैं उनमें एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स आ जाता है, तो उनके पास नॉर्मल, नॉर्मल ह्यूमन बॉडीज़ के पास जितने क्रोमोसोम्स रहते हैं और जो klienfeltersyndrome के पास जो पेशेंट्स के पास क्रोमोसोम्स रहते हैं वह ज़्यादा होता है। यानी कि klienfeltersyndrome के पास कितने chromosome हो जाएंगे बच्चों? 47 chromosomes. Means having the extra chromosomes in their body. In this conditions only males are affected. Sorry guys, male की स्पेलिंग यहाँ पर भी गलत हो चुकी है। मेल की स्पेलिंग है M A L E, male. Males are affected. Okay guys, आपको हो सकता है आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम इसको इरेज करके नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। देखिए यहाँ मैंने डाय-, डायग्रामेटिकली, अ, समझाने की कोशिश की है। जो नॉर्मल पेशेंट्स रहते हैं उनमें देखिए ये जो 22 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स रहते हैं, यहाँ तक 44 क्रोमोसोम्स हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ तक, यहाँ तक क्रोमोसोम्स हो जाते हैं, यहाँ पर 46 क्रोमोसोम्स हो जाते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा chromosome दिया है, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स दिया है जिसके कारण klienfeltersyndrome ऑकर्स होता है। यह एक एक्सरे के फॉर्म में दिखाया गया है जो कि, अ, klienfeltersyndrome के पेशेंट्स का ही है। तो इसको एक बार इरेज करके मैं फिर से समझा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये जो डायग्राम दिख रहा है ये है klienfeltersyndrome के क्रोमोसोम्स नंबर जो बता रहा है। हमने देखा कि klienfeltersyndrome में बच्चे के पास जो नॉर्मल ह्यूमन बॉडी रहती है उसके पास कितने क्रोमोसोम्स रहते हैं बच्चे? 46 क्रोमोसोम्स रहते हैं। लेकिन जो klienfeltersyndromes के साथ जो बच्चे पैदा होते हैं उनके पास कितने रहते हैं? 47। ध्यान देने वाली बात है बच्चों, यहाँ पर कितने क्रोमोसोम्स रहेंगे? 47। ये आपको याद रखना है। 47 क्रोमोसोम्स रहते हैं klienfeltersyndrome के साथ। ये जो डाय-, ये अगर आपको ये डायग्राम का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आप डायग्राम भी एग्जाम में बनाकर आ सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पर जो लास्ट क्रोमोसोम्स हैं वहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स दिख रहा है जो कि किस फॉर्म में है, एक्स एक्स वाई को। तो हम इसे किस तरीके से लिख सकते हैं, 44 ब्रैकेट में एक्स एक्स वाई, इसके फॉर्म में हम इसे लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं बच्चों? 44 ब्रैकेट में एक्स एक्स वाई के फॉर्म में हम इसे लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम आगे नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। आशा करते हैं आपको डायग्राम समझ में आ गया होगा।
आप जानेंगे कि हम klienfelter syndromes के कारण क्या है और यह क्यों होता है। तो klienfelter syndrome, जैसे कि मैंने आपको पहले स्लाइड में ही बताया था कि यह होता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स की एक्स्ट्रा कॉपी होने के कारण, यानी कि ह्यूमन बॉडी में जो 46 क्रोमोसोम्स रहते हैं उससे एक chromosome ज़्यादा बन जाता है। तो ऐसे पेशेंट्स को हम या ऐसी ह्यूमन बॉडी को हम klienfelter syndrome का पेशेंट्स बोल सकते हैं। तो इसका कॉजेज में आप क्या लिखेंगे, Klinefelter syndrome is caused by the extra copy of the chromosomes of the X chromosomes. Chromosome भी दो प्रकार के होते हैं, एक्स क्रोमोसोम्स और वाई क्रोमोसोम्स, लेकिन यहाँ पर एक्स्ट्रा कॉपी किसकी बनेगी, एक्स क्रोमोसोम्स की। ठीक है बच्चों, ये हाईलाइट करने वाली बात है। The Klinefelter syndrome is caused by the extra copy of the X chromosomes. यहाँ पर हमने डायग्राम, डायग्रामेटिकली मूव किया था। देखिए बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर एक्स का एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स आ गया है जो कि नॉर्मल ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट नहीं रहता है। यहाँ पर आप डायग्राम में देख पाएंगे कि यहाँ पर दो लिखा है एक्स एक्स वाई, यानी कि जो ये वाला एक्स है ये एक्स्ट्रा आ गया है, जो कि सिर्फ klienfelter syndrome के पेशेंट में ही पाया जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डायग्रामेटिकल भी आप इसे अगर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से इसका, अ, डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ट्वेंट, सेवनटीन नंबर का डायग्राम है उसमें नॉर्मल है, यहाँ पर दो chromosome है, एटीन नंबर में भी दो chromosome है, नाइनटीन्थ नंबर पे भी दो chromosome है, ट्वेंटी नंबर पे भी दो chromosome है, ट्वेंटी वन पे भी दो chromosome, ट्वेंटी टू पे भी। लेकिन जो ट्वेंटी थर्ड नंबर का जो chromosome आ रहा है वहाँ पर एक आपको एक्स chromosome एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है, जैसा कि मैं आपको हाईलाइट करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इसे इरेज कर देता हूँ, हो सकता है आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम इसके आगे सिम्टम्स या इसके कॉज, अ, सिम्टम्स के बारे में जानते हैं। तो इसके जो सिम्टम्स रहते हैं बच्चों, एक मिनट, अच्छा, इसके अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो जो अपनी मसल्स रहती है वह वीक हो जाती है। इस अपनी जो मसल्स है वह वीक हो जाती है। डिले इन स्पीकिंग मतलब बोलने में बच्चा अटकने लगता है। इनकम्प्लीट प्यूबर्टी, उसकी जो प्यूबर्टी की स्टेज रहती है वह भी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो पाती है। उसके जो टेस्टिकल्स का जो साइज़ रहता है वह भी बहुत छोटा हो जाता है। जो बोन्स रहती है वह बहुत ही वीक हो जाती है। प्रॉब्लम इन रीडिंग, जैसे कि कहा मैंने कि डिले इन स्पीकिंग, तो अगर बोलने में दिक्कत होगी तो रीडिंग में भी प्रॉब्लम ऑब्वियस सी बात है कि होगी। जो ब्रेस्ट का साइज़ है, जो मेनली मेल्स में अपन देखते हैं कि जो ब्रेस्ट का साइज़ रहता है वो बहुत ही छोटा रहता है, लेकिन जो, जो klienfeltersyndrome के जो पेशेंट्स रहते हैं उनका जो ब्रेस्ट रहता है वह भी इनलार्ज हो जाता है। यह सारे ही सिम्टम्स आपको याद करना होंगे बच्चों। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है कि अगर आपको किसी disease के बारे में पूछा गया है एग्जाम में तो वह वहाँ पर आपको सिम्टम्स के बारे में भी बताना होता है। अगर आप नाइन 10th 11th 12th या bsc एमएससी के लिए कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको तो थ्योरिकल लिखना रहता है, तो वहाँ पर आपको सारे सिंड्रोम्स के नाम याद होना चाहिए। और अगर आप neet के बारे में neet की तैयारी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ऐसा भी ऑप्शंस में पूछा जा सकता है कि klienfeltersyndrome में कौन कौन से सिम्टम्स शो करते हैं और वहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दे सकते हैं। neet में भी इस प्रकार का क्वेश्चंस आ सकता है। तो देखिए यहाँ पर साइड में भी एक दो जैसे कि डायग्रामेटिकल भी मैंने शो करने की कोशिश की है कि और कौन कौन से सिम्टम्स शो करते हैं। जैसे कि उसके जो लेग्स रहते हैं वो लॉन्ग हो जाते हैं, आ, उसके स्मॉल टेस्टिकुलर साइज जैसे कि मैंने बताया आपको, female type pubic hair pattern, इनके जो जो प्यूबिक हेयर रहते हैं यानी कि पब्लिक पार्ट्स के जो हेयर्स रहते हैं वह भी फीमेल्स के जैसे होते हैं। Frontal hairline absents, poor beard growth, जो इनकी बियर्ड की ग्रोथ रहती है वह भी बहुत ही पुअर रहती है। इनके जो शोल्डर्स का साइज़ रहता है वो बहुत ही नैरो, नैरो यानी कि छोटा यानी कि शॉर्ट, शॉर्ट रहता है। ब्रेस्ट का प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो सक, नहीं हो, नहीं हो पाता है। और जो चेस्ट पे जो ग्रोथ रहती है हेयर्स की वो भी बहुत कम होती है। तो यह सारे सिम्टम्स हमें शो, शो होते हैं। तो हमें कौन-कौन से सिम्टम्स शो होते हैं बच्चों? एक तो देखा हमने कि वीक मसल्स रहती है, delay in speaking, incomplete puberty, इनका जो टेस्टिकल्स का साइज़ रहता है वो बहुत ही छोटा रहता है, जो बोन रहती है वह भी बहुत छोटी रहती है, इन्हें प्रॉब्लम रीडिंग में होती है, इनके जो लेग का साइज़ रहता है वह बहुत ही बड़ा रहता है, और इनका जो पुअर बियर्ड ग्रोथ रहती है, इनकी जो बियर्ड की जो ग्रोथ रहती है वह भी बहुत कम रहती है, इनका ब्रेस्ट का डेवलपमेंट प्रॉपर नहीं हो पाता है, और इनके जो प्यूबिक हेयर रहते हैं वो फीमेल के समान रहते हैं। तो यह सारे सिम्टम थे जो कि klienfeltersyndrome में देखने को हमें मिलते हैं। तो जो नेक्स्ट ये है कि हम इसे डायग्नोस कैसे कर सकते हैं। बच्चों सबसे पहले हमें समझना होगा कि डायग्नोस, डायग्नोस करने का मतलब यह रहता है कि हम किसी भी disease का पता कैसे चल सक, कर सकते हैं कि यह disease आपको है या नहीं। तो इसके लिए दो टेस्ट किए जाते हैं। फर्स्ट है क्रोमोसोमल एनालिसिस, जिसमें हम क्रोमोसोमल, क्रोमोसोम्स के एनालिसिस करते हैं कि आपकी बॉडी में कितने क्रोमोसोम्स है। जैसे अगर क्रोमोसोमल एनालिसिस में अगर निकलता है कि आपके पास 46 क्रोमोसोम्स हैं, अगर आपके पास 46 क्रोमोसोम्स हैं यानी कि आप एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी हो, यानी कि आप, आपको कोई किसी भी प्रकार का सिंड्रोम नहीं है। लेकिन अगर आपकी बॉडी में 47 chromosome पाया जाता है तो आप तो आपको टेस्ट में क्या निकलेगा कि आपको klienfeltersyndrome की समस्या है।
तो फिर आप डॉक्टर को दिखा दीजिए, तो उससे पता चल सकता है कि आपको klienfeltersyndrome की समस्या है या नहीं है। जैसे और दूसरा टेस्ट की अगर हम बात करें तो जो सेकंड टेस्ट है वह है हार्मोनल टेस्ट। हार्मोनल टेस्ट में भी, से भी पता चल जाता है कि बॉडी में जितने भी हार्मोन्स हैं वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहे हैं या नहीं। अगर आपको klienfeltersyndrome पाया जाता है तो आपको हार्मोनल टेस्ट प्रॉपर नहीं आएगा। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, हार्मोनल टेस्ट बताया गया है, सीमेन का टेस्ट जो प्रॉपर रहता है वो सीमेन भी जो klienfeltersyndrome रहते हैं वो प्रॉपर अमाउंट में सीमेन भी प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं। तो यह थी हमारे diagnosis के बारे में। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अगर हम बात करें इनकी treatment की, treatment का मतलब होता है कि इलाज। इन, इन अगर ये बीमारी किसी पेशेंट्स को हो जाती है या किसी को हो जाती है तो इसका इलाज क्या है। तो सबसे पहले तो उन्हें मेंटल और काउंसलिंग की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जो कि उन्हें फैमिली को प्रोवाइड करवाना चाहिए ताकि वह मेंटली फिट और मेंटली हेल्दी रह सके। यह बहुत ही ज़रूरी है किसी इंसान के लिए कि वह मेंटली फिट रहे, तो वह किसी भी बड़ी सिंड्रोम या किसी भी बड़ी disease से भी वह लड़ सकता है। और नेक्स्ट है फर्टिलिटी treatment. उसका जो फर्टिलिटी treatment है उसके हार्मोनल्स के बारे में तो वह उस, उसका भी treatment करवा सकता है। और जो टेस्ट्रॉन रहता है, टेस्ट्रॉन रिप्लेसमेंट थेरेपी, यह एक थेरेपी रहती है जिसमें टेस्ट्रॉन को रिप्लेसमेंट यानी कि बदल दिया जाता है। तो यह सारे treatment थे, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ओके गाइस, आज हमने कवर किया था klienfeltersyndromes को। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही, ऐसे ही सिंड्रोम्स या disease के बारे में जानने के लिए आ, हमारे चैनल biology EARTH को सब्सक्राइब कर दीजिए। biology EARTH को सब्सक्राइब कर दीजिए, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर। और अगर आप कोई सी disease के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, तो मैं आपको उस disease के बारे में सिम्टम्स, disease, treatment सारी प्रॉपर notes में प्रोवाइड करवा सकता हूँ। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं Himanshupatel803 पर, जहाँ पर अगर आपको notes चाहिए तो मैं आपको ओनली टेन रुपीज़ पर topic के हिसाब से मैं आपको notes प्रोवाइड करवा सकता हूँ। तो बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहिए biology earth. Keep watching. Thank you.